राहुल गांधी को खुद ही हटा दो।
तो राहुल गांधी यंगेस्ट हैं, युवाओं के साथ हैं, युवा के साथ चल रहे हैं, युवा जोश है, युवा चेहरा है।
कांग्रेस की जो सरकार है वो वादे करती है।
मोदी सरकार से आने से हमारे जम्मू कश्मीर में बहुत परिवर्तन हुआ है। हमें लगता है कि वाकई ही हम यहाँ के निवासी हैं, हम हिंदुस्तानी हैं। पहले हमें
जहाँ पे पहले बड़े बड़े गैंगस्टर थे, ये सब थे, उनका खात्मा भी किया है।
2024 हाँ। मोदी है, मोदी, इससे बहुत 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 बेहतर मोदी आएंगे वापस।
क्यों मोदी?
बीजेपी श्योर है, उसमें कोई सवाल ही नहीं और कोई नहीं, साइकिल बाइकल पंक्चर ही हो जाएगा।
है, और कोई नहीं है, बीजेपी ही है।
आपको क्या लगता है मोदी सरकार आने के बाद जम्मू कश्मीर में कुछ परिवर्तन हुआ है?
बहुत परिवर्तन हुआ। मोदी सरकार से आने से हमारे जम्मू कश्मीर में बहुत परिवर्तन हुआ है। हमें लगता है कि वाकई ही हम यहाँ के निवासी हैं, हम हिंदुस्तानी हैं। पहले हमें वैसी फील नहीं आती थी।
अच्छा, तो अगर बीजेपी सरकार आने से पहले,
हाँ, पहले हमें लगता था कि हम इंडियन नहीं हैं, ऐसे फील आती थी, लेकिन मोदी के आने के बाद लगता है कि वाकई हम भारतीय हैं।
मतलब प्राउड फील होता है कि जस्ट कि हम भारत के पार्ट हो।
हाँ, कि जैसे कि फिर अब लगता है कि हमारा J&K वाकई में भारत है, पहले नहीं लगता नहीं लगता था, बिल्कुल नहीं था।
पहले नहीं लगता अच्छा, महिलाओं के लिए वहाँ पर कितनी सिक्योरिटी? क्या
पता नहीं क्या नहीं, हमें तो कोई
नहीं, हम तो सिक्योर है वहाँ पे बिल्कुल। वो तो पहले भी थे, वो आज भी है, ऐसा
नहीं है।
अच्छा,
ये लोगों को गलत फहमी है। और क्या, हम तीनों महिलाएं वहाँ से घूमने आई हैं अकेले।
अच्छा,
जम्मू की। हाँ, इसमें तो कुछ नहीं है ऐसा।
मतलब अच्छा, एक चीज 2024 को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं?
2024 में भी मोदी ही आएंगे, आगे भी आएंगे। जब तक मोदी हैं, मोदी जी ही आएंगे, तब तक कोई और नहीं आ सकता।
2024 को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं?
2024 मोदी है, मोदी, इससे बहुत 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 बेहतर मोदी आएंगे वापस।
हाँ। क्यों मोदी इतना क्यों लोग मोदी? क्योंकि राहुल गांधी जी तो बोल रहे हैं मतलब मोदी हटाओ देश बचाओ, बीजेपी हटाओ संविधान बचाओ।
राहुल गांधी को खुद ही हटा दो।
क्यों? अरे आपको लगता नहीं जगह जगह लोगों से मिलने जा रहे हैं, किसानों से मिलने हैं सब।
उसके बाद क्या करेंगे? कितने साल तो राज किया कांग्रेस ने, कुछ किया? और ये मोदी ने पूरा देख लीजिए कितनी चेंजमेंट कर दी है। लड़कियां कितने आराम से आती जाती हैं, रोड अच्छी बनी, हाईवे इतना अच्छा है।
तो क्या लगता है कांग्रेस सरकार में लड़कियां सेफ्टी नहीं?
नहीं, सेफ्टी नहीं थी।
महंगाई बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी
महंगाई किस साल नहीं बढ़ी है।
आमदनी भी बढ़ी। तो ये उन्होंने पढ़ा लिखा युवा सड़कों पर टहल रहा है।
नहीं, युवा सड़कों पे नहीं टहल रहा है। बहुत सारी वैकेंसी आ रही है और वैकेंसी दे भी रहे लोग।
क्या नाम है आपका?
भी रोजगार
नाम है हम मेरठ से हैं।
पंकज जी। कहाँ से आप? मेरठ से, उत्तर प्रदेश से। 2024 को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं?
देखो, 2024 की अगर बात की जाए तो आएगा मोदी ही। मोदी जो काम कर रहा है वो देश के लिए काम कर रहा है, देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम कर रहा है। जैसे गडकरी जी है, उन्होंने इतना लेवल का कहीं ना कहीं हमारी रोडों का सबका निर्माण कराया है। तो मोदी की इतनी पहचान हो चुकी है विदेशों में जाके, वो हमारे लिए गौरव बन चुका है इस टाइम मोदी।
तो सेंट्रल लेवल पे तो कहीं ना कहीं मोदी ही है, लेकिन हाँ स्टेट लेवल पे अगर बात करें तो कहीं ना कहीं कहीं सरकार कुछ अच्छा कर रही है, कहीं कांग्रेस कर रही है, कहीं सपा कर रही है, बसपा कर रही है, लेकिन अगर ओवरऑल देखें तो मोदी बीजेपी ही आनी है। अब महंगाई की बात करें, महंगाई का मुद्दा ऐसा है जो चीज़ें अगर बेरोजगार बढ़ रहा है तो महंगाई भी बढ़ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ों को कम भी करेगा, क्योंकि अब जैसे देखो आपने उसने घर घर आपकी बिजली पहुंचाई है, घर घर हाँ सिलेंडर पहुंचाया है, पानी की व्यवस्था कराई है, लोगों को कहीं ना कहीं मकान भी दिए है, तो गरीबी भी कम करने की कोशिश करी है।
उत्तर प्रदेश राशन मतलब सिलेंडर पहुंचा है।
लेकिन अगर इंसान में खुद की स्किल और टेक्निकलिटी है तो खुद भी कमा सकता है। आज के टाइम में अगर बेरोजगारी बढ़ रही है तो कहीं ना कहीं रोजगार भी बढ़ रही है, तो वो खुद भी, अब जैसे रैपिड मेट्रो आ रही है जगह जगह, कहीं ना कहीं चीज़ें बढ़ रही है, तो आना मोदी नहीं है। लोगों को कहीं, अब व्यापारियों को कहीं नुकसान हुआ है तो कहीं ना कहीं फ़ायदा भी होगा। अब आप योगी को देख लो, योगी ने यूपी में बहुत अच्छा काम किया है, जहाँ पे व्यापारियों की सुरक्षा के लिए भी काम किया है, जहाँ पे पहले बड़े बड़े गैंगस्टर थे ये सब थे, उनका खात्मा भी किया है। तो आना मोदी को ही है, तो बीजेपी ही जिंदाबाद।
बीजेपी, राहुल गांधी जी बोल रहे हैं बीजेपी हटाओ संविधान बचाओ, बीजेपी हटाओ देश बचाओ।
देखो जो कांग्रेस की जो सरकार है वो वादे करती है, लाडली लाडली हम पैसा दे गए, इसमें पैसा दे गए, लेकिन पैसा आएगा कहाँ से? आएगा तो जनता का ही पैसा। तो ये सब बिना बात की स्कीम है। मोदी उनमें विश्वास नहीं करता। मोदी पहले करता है काम और दिखाता है उन चीज़ों को।
मोदी जी भी बहुत सारे वादे किए, 15 करोड़ 15 लाख की बात की, 2 करोड़ की नौकरी बात की, लेकिन संभव
अब देखो रोजगार बढ़ा है तो कहीं ना कहीं पैसा तो जनता का ही और जनता के पास आ भी रहा है, चाहे वो टैक्स से आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, टैक्स लेता तो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर भी तो मिल ही रहा है ना। अब टूरिज्म भी बढ़ रहा है तो कहाँ से बढ़ रहा है? जनता के पैसे से बढ़ रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तभी तो देश आगे बढ़ेगा। अब G20 हुआ है, G20 इतनी डेलीगेट्स है तो उससे देश की छाप ही तो हुई है ना। आप ये देखो, तो बीजेपी वो काम कर रही है कहीं ना कहीं, तो देश के लेवल पर काम कर रही है। लेकिन
परिवर्तन से समाज के लिए अच्छा हुआ था, दूसरी सरकार आएगी अच्छा करेगी लोग ऐसा।
देखो हर सरकार में भ्रष्टाचार तो मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा नहीं कह सकते भ्रष्टाचार नहीं है। भ्रष्टाचार बीजेपी में, कांग्रेस में भी है, लेकिन देखा जाता है कि आज के टाइम में हमारी कौन सी सरकार अच्छे उस लेवल पे काम कर रही है। अब आप कनाडा और देश के कनाडा को देख लीजिए, कनाडा पे जहाँ पे खालिस्तान का मुद्दा उठा हुआ है, वहाँ पे बीजेपी ने इतना स्ट्रॉन्ग उनको मैसेज दिया है कि पूरी पूरी दुनिया में इस टाइम बीजेपी की वाह वाह हो रही है कि यहाँ पे उन्होंने स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया कि कनाडा को बिल्कुल फेल कर दिया है।
हाँ, तुरंत एक्शन लिया तुरंत।
तो उस टाइप के एक्शन कौन ले सकता है? क्या राहुल गांधी ले सकता है? नहीं ले सकता। लेकिन वो एक्शन लेने बहुत ज़रूरी है। अब चाहे चाइना के खिलाफ हो, चाहे कनाडा के खिलाफ हो, किसी के खिलाफ हो, जो बीजेपी कर रही है वो मुझे नहीं लगता।
जी क्या लगता है 2024 में भारत का युवा किसे देखेगा अपने प्रधानमंत्री के रूप में?
मोदी जी।
क्यों मोदी जी को? राहुल गांधी यंगेस्ट हैं, युवाओं के साथ हैं, युवा के साथ चल रहे हैं, युवा जोश है, युवा चेहरा है।
नहीं नहीं नहीं, राहुल गांधी की अचीवमेंट क्या है पहले ये तो बताओ आप मुझे।
भाई विदेशों से पढ़ाई करके आप भारत जोड़ा जाता है, भारत को जोड़ने का काम कर रहे हैं, आपको क्या लगता है?
नहीं, विदेशों, भारत टूटा कब था?
टूटा तो जब उनके नाना जी ने तोड़ा था तब वो करते तो ठीक है, दादी ने 71 में बांग्लादेश तोड़ा, ठीक है, अब वो क्या तोड़ रहे हैं, वो क्या जोड़ रहे हैं?
हाँ। वो तो भारत मतलब कन्याकुमारी से लगा करके
नहीं, वो तो भाई वो आप पहले से देख रहे थे ना मैप में भारत जोड़ा हुआ है। कुछ अलग से अगर पाकिस्तान को भारत में जोड़ देते हैं तो हम उसको भारत जोड़ो बोल सकते हैं, अदरवाइज कुछ भी नहीं।
तो क्या लगता है 2024 में 28 दलों का महागठबंधन कुछ?
अरे वो कुछ नहीं, अगर चोर इकट्ठे हो जाएं तो वो क्या करेंगे, चोरी करेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे।
बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, युवा सड़कों पर
बेरोजगार कहाँ है ये तो, यहाँ तो बेरोजगार कोई नहीं दिख रहा है मेरे को, सारे रोजगार वाले दिख रहे हैं, बाकी सारे अभी यहाँ मंदिर आ रखे हैं बांके बिहारी जी के।
हाँ। तो 2024 लेकर क्या मुद्दे रहेंगे आप लोगों के?
मुद्दे रहेंगे थोड़ा तो अगर हम देखें तो महंगाई बिल्कुल भी नहीं है।
महंगाई बहुत बढ़ रही है। हाँ।
बिल्कुल भी नहीं।
1100 रुपये का सिलेंडर हो गया, 150 रुपये में तेल हो गया,
आपकी आमदनी तो बढ़ी है।
विपक्ष तो ये बोल रहा है गरीब तो कुछ खरीद ही नहीं सकता।
विपक्ष तो बड़ा कुछ बोलता है, उसके टाइम में तो आपको पता है कितनी थी। जो अभी हमारी जो उसको बोलते हैं महंगाई की जो मुद्रास्फीति दर है वो कितनी है और उनके टाइम में कितनी है, बाकी देशों के कंपैरिजन में कितनी है वो भी वो बताएं तो अच्छा लगता है।
भारत की करेंसी डाउन हो रही, बढ़ नहीं रही है। मोदी जी ये बोलते
अभी मेरे हिसाब से तो स्थिर पड़ी हुई है।
अच्छा, हाँ, अभी तो 80 रुपये 80 82।
हाँ, ये है कि अगर आपका वो बोले कि हम हाँ डॉलर, जब डॉलर अभी कम हो रहा है, ठीक है, जब बराबर था तब तो किसी ने कुछ नहीं बोला, अभी 80 रुपये हो गया, जब 1 रुपये और डॉलर बराबर था तब तो कोई नहीं बोल रहा था ना, अब वो बढ़ा कैसे? ये पहले तो मुद्दा ये है भाई साहब कि वो 80 रुपये पहुंचा कैसे 1 रुपये से, वो मेरे को कोई बता दे।
तो उस समय वो बढ़ाने में किसका योगदान? उस समय तो कांग्रेस की सरकार थी।
बिल्कुल, अब आप बात वहीं पे कर रहे हैं जहाँ पे कांग्रेस की सरकार थी। अब आप मोदी को दोष तो नहीं दे सकते कि इसने कटा दिया।
तो अब रोक सकते हैं ना, मोदी जी वादे करते हैं तो वादे पूरे नहीं
उन्होंने करे हैं और पूरे भी करे हैं। अब ये बताओ कौन सा पूरा नहीं हुआ, अब मेरे को बताओ।
भाई 2 करोड़ नौकरियों की बात थी, कहीं मिली नहीं। और
अब हर किसी को आप गवर्नमेंट जॉब तो दे नहीं सकते।
हाँ।
ठीक है, मैं खुद प्राइवेट जॉब में हूँ, फार्मा कंपनी में अकाउंट हूँ, अकाउंट का असिस्टेंट मैनेजर हूँ, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि हर किसी को गवर्नमेंट जॉब तो नहीं मिल सकती ना। अगर हर कोई ये चाहेगा कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब होएगी तो उसके बाद बंदा उतना ही लीजिए अपना पन दिखाएगा, क्योंकि अभी जितने बंदे हमारे पास गवर्नमेंट जॉब में है बंदे वो ढंग से काम नहीं करते हैं।
अच्छा, तो प्राइवेटाइजेशन सही है भारत?
सही है, बिल्कुल सही है। मिश्रित रहना चाहिए।
एक सरकारी बंदे को जितनी सैलरी देते हैं उससे 4 बंदे प्राइवेट वाले
प्राइवेट रोजगार प्राइवेट
अब 1 लाख 1 लाख दिए
प्रोडक्टिविटी बंदा अपनी प्रोडक्टिविटी सही से देता है तो फिर तो चलो ठीक है हम सरकारी कर लें। अब वो ले रहा है 60,000 और प्रोडक्टिविटी उसकी 10,000 के बराबर भी नहीं है, तो फिर क्या फ़ायदा उसमें।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम है आपका? आपका क्या नाम है?
भाई साहब मेरा नाम वीर राजपूत और मैं आपके बीच में दो बात कहना चाहता हूँ।
बिल्कुल।
यहाँ देखकर मुझे बहुत खुश हुआ। मैं दिन का 2000 रुपये कमाता हूँ, वो छोड़ के यहाँ पर प्रेम मंदिर देखना है, बहुत खुशी हुई है भाई साहब। क्या नाम ये मेरा भाई बहुत
2024 को लेकर क्या सोचते हैं, किसकी सरकार बनेगी?
उसमें क्या नाम है, स्पेशल बाबा योगी क्या नाम है आ रहा है, और उसमें कोई रहस्य नहीं है, खुल के बाबा योगी धुआं मचा के अपना भाई भी उसने राजस्थान में खड़ा कर दिया है, हाँ, बालकनाथ बाबा, वो क्या नाम है, एक तरफा जीता उसके राजस्थान में भी।
बालकनाथ। महंगाई जिंदाबाद। एक मिनट, महंगाई बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, इतना कुछ हो रहा है, कितना पैसा कमा लेते हो मंथली?
हम मंथली के 30, 35, 40 हजार रुपये, 50,000 रुपये तक कमा लेते हैं।
कहाँ से आप?
विपिन साहब, मुंबई, फ्रॉम मुंबई।
मुंबई से हैं?
हाँ जी।
तो क्या आप लगता है इस बार 2024 में परिवर्तन होगा कि बीजेपी सरकार आएगी?
बीजेपी सरकार आएगी सर ये, लेकिन ये लोग लोकल मैनेजमेंट बराबर नहीं होता है ना।
अच्छा, ये एक चीज़ है, मतलब अब कहा जाए तो लोकल जो प्रशासन है, वो बहुत लो है।
लोकल हाँ। स्लो है ऐसा नहीं है, है, लेकिन उसके हिसाब से व्यवस्थित लोकल उसको फॉलो नहीं करते सब लोग।
हाँ। फॉलो नहीं करते। एक चीज़, आपकी उम्र इतनी है कि आपने, हमें लगता है 5-6 पंचवर्षीय बहुत अच्छी तरह से आपने देखा होगा।
हाँ हाँ।
आपको क्या लगता है सबसे बढ़िया राष्ट्र के लिए सरकार कौन सी पंचवर्षीय?
वो तो बीजेपी है, श्योर है, उसमें कोई सवाल ही नहीं और कोई नहीं, दूसरे साइकिल बाइकल पंक्चर ही हो जाएगा।
है, और कोई नहीं है, बीजेपी ही है।
हाँ।